भारत में जाति से बढ़कर कुछ नहीं है। यहाँ तक कि जेलों के भीतर भी जाति के आधार पर कैदियों से भेदभाव किया जाता है। जेल में कौन सा कैदी सफाई का काम करेगा और कौन कैदी पौधों को पानी देगा, कौन खाना बनाएगा और कौन टॉयलेट साफ करेगा, ये सब जाति के हिसाब से ही तय होता है। बाकायदा इसके लिए जेल मैनुअल यानी जेल का कानून बना हुआ है। ऐसे ही जेल कानूनों पर देश की सबसे बड़ी अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की गई, जिस पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने तेरह राज्यों को नोटिस भेजकर जवाब मांगा। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार यानी तीन जनवरी को एक जनहित याचिका पर मोदी सरकार और तेरह राज्य सरकारों को नोटिस जारी किया, जिसमें विभिन्न राज्यों की जेलों में जाति के आधार पर अलग-अलग रखने यानी बैरक अलग रखने और काम के बंटवारे पर जवाब मांगा गया है। Chief justice of India D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ को देश भर की कई जेलों की स्थिति के बारे में बताया गया कि कैसे जेल मैनुअल में श्रम विभाजन और बैरक का बंटवारा जाति के हिसाब से किया जाता है। पत्रकार Sukanya Shantha ने जेलों में मनु के विधान पर 10 दिसंबर 2020 को From Segregation to Labour Manu's Caste Law Governs the Indian Prison System नाम से द वायर में एक रिपोर्ट प्रकाशित की थी, जिसके बाद ये बहस होने लगी थी कि कैसे जेलों में मनु का विधान लागू है। पत्रकार Sukanya Shantha ने ही सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर इसे बदलने की मांग की है, जिस पर अब सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की मोदी सरकार समेत तेरह राज्यों की सरकारों को नोटिस जारी किया। सुकन्या की रिपोर्ट राज्य जेल मैनुअल में कई आपत्तिजनक प्रावधानों पर प्रकाश डालती है, जैसे कि राजस्थान जेल नियम उन्नीस सौ इक्यावन में प्रावधान किया गया है कि कुक का चयन और खाना पकाने का काम कैसे होगा। कुक एक गैर अभ्यस्त वर्ग का होना चाहिए। ब्राह्मण या ऊंची जाति का हिंदू कैदी जेल में कुक बनने के लायक है। सभी कैदी जो उच्च जाति के होने के कारण मौजूदा रसोइयों द्वारा तैयार भोजन खाने पर ऐतराज करते हैं, उनके लिए एक रसोइया नियुक्त किया जाएगा जो खाना बनाएगा। सफाई कर्मियों को उन लोगों में से चुना जाएगा जो जिस जिले में रहते हैं। ये देखिए, इसके बारे में भी इसमें जो है राजस्थान जेल मैनुअल में एक क्लॉज है पार्ट दस, उसके भीतर इसमें क्या लिखा गया है वो मैं आपको बताता हूँ। उसमें लिखा गया है, सफाई कर्मियों को उन लोगों में से चुना जाएगा जो जिस जिले में रहते हैं वहाँ की परंपरा के मुताबिक या उस सफाई के पेशे को अपनाने के कारण खाली होने पर भी सफाई कर्मी का काम करते हैं। कोई अन्य व्यक्ति भी स्वेच्छा से इस कार्य को कर सकता है, लेकिन किसी भी स्थिति में किसी ऐसे व्यक्ति को जो पेशेवर सफाई कर्मचारी नहीं है कार्य करने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। हालांकि इस कानून में कथित सफाई कर्मी जाति के लोगों की सहमति का कोई जिक्र नहीं है। सफाई करना एक पेशा है, ये कोई जाति नहीं है, लेकिन फिर भी राजस्थान जेल मैनुअल में ऐसे भेदभावपूर्ण विधान बनाए गए हैं। यानी जेलों के भीतर कौन खाना बनाएगा, कौन टॉयलेट साफ करेगा, इसके बारे में बाकायदा कानून बनाया गया है। हालांकि 2022 में जाति के आधार पर कार्य आवंटन के प्रावधानों को हटाते हुए मॉडल मैनुअल के साथ संशोधन किया गया था, लेकिन अभी भी अपनी जातिवादी मानसिकता और जातीय पूर्वाग्रहों के कारण जेलों में मनु का विधान ही लागू है।
याचिका में राजस्थान, मध्य प्रदेश, ओडिशा, यूपी, तमिलनाडु, दिल्ली, पंजाब, बिहार, महाराष्ट्र समेत जो करीब तेरह राज्य हैं, उनके राज्य जेल मैनुअल के भीतर जाति के हिसाब से भेदभाव करने वाले जेल मैनुअल का जिक्र किया गया है। पीठ ने मामले में नोटिस जारी करके जवाब मांगा है। कुल मिलाकर यह बेहद गंभीर मामला है। भारत की जेलों में सबसे ज्यादा अंडर ट्रायल कैदी दलित और वंचित जातियों से ही भरे पड़े हैं, क्योंकि उन्हें फंसाना आसान होता है। वो महंगे वकील या कोर्ट कचहरी का खर्चा नहीं उठा पाते, इसलिए जेल में पड़े रहते हैं। एनसीआरबी के आंकड़े बताते हैं कि जेलों में उनकी हिस्सेदारी उनकी आबादी के अनुपात से भी ज्यादा है। एनसीआरबी की 2020 की रिपोर्ट कहती है कि देश में एक लाख चवालीस हजार एक सौ पच्चीस सजायाफ्ता कैदी हैं। अंडर ट्रायल या विचाराधीन कैदियों में जो Scheduled Castes है उनका हिस्सा बीस दशमलव नौ फीसदी है। आदिवासियों की बात करें तो अंडर ट्रायल कैदियों में एसटी जो है शेड्यूल ट्राइब उनका हिस्सा दस दशमलव पाँच दो फीसदी है। मुसलमानों की आबादी आधिकारिक तौर पर भारत में चौदह दशमलव दो फीसदी है, लेकिन बगैर दोष सिद्ध हुए अंडर ट्रायल कैदियों में उनकी हिस्सेदारी अठारह दशमलव सात तीन फीसदी है। भारत की जेलों में ऐसे हजारों कैदी हैं जिन्हें सिर्फ जाति या धर्म की वजह से शिकार बनाकर जेलों में ठूस दिया गया है और जेलों के भीतर उनकी जाति के हिसाब से उनके साथ सरकारी तौर पर भेदभाव किया जा रहा है। भारत एक जाति प्रधान देश है और यहाँ जाति के बिना कुछ भी मुमकिन नहीं है। यहाँ मरने के बाद भी जाति पीछा नहीं छोड़ती, फिर जेल तो जीते जी का नर्क है। ऐसे में ये बहुत जरूरी हो जाता है कि ऐसे मनु के विधानों को खत्म किया जाए और जेलों के भीतर भी कैदियों से समान व्यवहार किया जाए। इस बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करें और हमें फॉलो करना ना भूलें। वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी सी अपील।
साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और News Beak Foundation के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है News Beak Foundation, account number है 023588700000640। IFSC code है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place, दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।